मित्रों आप सभी को ये विदित है कि विगत कुछ दिनों से पशिम बंगाल में वोह पावन बंग भूमी जहां से भारत के स्वतंता संग्राम के संघर्ष के स्वरों को सबसे पहला उद्गोश मिला जहां सूर्य सेन, बागा जतीन, शशिंद्रनात सान्याल, सुभाश शन बोश जी और जहां से वंदे मातरम और जनगण मन दोनों लिखा गया वो राष्टवाद के स्वर देने वाली बंग भूमी इस समय प्रताडित, दुखी और अत्याचार से पुरी तरीके से तूटी हुई महिलाओं के करुण स्वरों के द्वारा छलनी हो रही है और दुख की बात ये है कि वहां की सरकार इस विशय पर अत्यन्त असम्वेदंशील और अमानवी है यहां तक की उल्टा धमकाने वाला रविया अपना रही है आज ही भारती जनता पार्टी के महिला मोर्चा के महिलाओं जिसमें महिला मोर्चा के अध्यक्ष हमारे पश्यम बंगाल की महिला पदादिकारी महिला सांसद और विधायक उनको जाने से रोका गया कल हमारे प्रदेश अध्यक्ष सुकानतों मजूमदार जी को बल पूरुवक वहां जाने से रोका गया और अब वहां की सरकार ने वहां धारा 144 लागू कर दी है और इतना ही नहीं मीडिया के लोग भी जो रिपोर्ट कर रहे हैं उनको सिर्फ धमकाये नहीं जा रहा है उन पे फाई यार भी की जा रही है आपत्य की बात यह है कि इस तरह कि बाते प्रकाश में आई है कि पशिम बंगाल की एसाइटी बजाए प्रतारित महिलाओं को नियाय दिलाने के कहीं ने कहीं उन पे दबाव डालने का प्रयास कर रही है ताकि वो इस विशे को आगे न बढ़ाएं इसलिए ये विशे बहुत संबेदन शील है और सबसे बड़ी बात यह है कि शाजहां शेख जो की त्रडमूल कॉंग्रेस का एक महत्पूर वेक्ति है वो अभी तक गायब है उसका मुक्षे कारण जानते क्या है कहते हैं कि साब उसको हाई कोड से प्रोटेक्शन है जो सरासर गलत है हाई कोड का कोई भी विशे इस संधर्व में नहीं है महिलाओं के द्वारा शाजहां शेख पे की गई शिकायत के बारे में नयायले के दौरा किसी भी प्रकार का कोई निर्देच शाजांस शेख के विशे में नहीं है उल्टे कलकत्ता उच्छे ने आये लेके मुख्छे ने आये धीश ने ये टिपड़ी की है कि वो अभी तक गरिफतार क्यों नहीं हो रहा हूँ गरिफतार इसले नहीं हो सकता कि उसको और कोई प्रोटेक्शन नहीं है उसको सिर्फ के अपराध कर ले आतंकवाद कर ले दलित आदिवासी महिलाओं को प्रताडित कर ले मगर उन्हें सदा सर्वदा प्रोटेक्शन प्राप्त रहता है और उसे हम कह सकते हैं कि वो एक सेकुलर प्रोटेक्शन है क्योंकि पश्चिम बंगाल की सरकार यहां पर सिर्फ हिंदू मुस्लिम का सवाल नहीं है मुस्लिम समाज के जो कटर पंथी और आपराधिक तत्व हैं वो चाहें शाजां शेख हो शेख सुराजुद्दीन हो या जहांगीर ऐसे ही तत्वों के माध्यम से अपनी सत्ता को बरकरार रखने का जो प्रयास है वो बहुती निन्दनी है यहां मैं एक बात और कहना चाहता हूँ यह घटना इसलिए और अधिक खरदय विदारक है कि यह जो तथा कथित सेकुलर दल है यह तो नहीं बोलना है समझ में आता है क्योंकि इनके लिए महिला का दर्द पहले वोट के तराजू पे तौला जाता है कि कौन सा तगड़ा वाला वोट बैंक है उसके बारे में बोलना है या नहीं बोलना है मगर दुख की बात यह है कि जो सेल्फ प्रोक्लेम चैंपियन आफ वुमिन राइट्स हैं वो भी इस विशय के उपर पूरे भारत में मुह में दही जमा कर बैठी हुई है यानि ये भी अपने आप में एक गंभीर प्रश्ण है और उससे दुखत बात यह है कि तर्ण मूल कॉंग्रेस के नेता इस विशय के लिए नोटंकी जैसे शब्दों का प्रयोग करते है मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि संदेश खाली एक घटना नहीं एक फिनॉमिना है जो लोग कहते हैं ना कि दिहास को भूल जाओ तो मैं याद दिलाना चाहता हूँ यह एक फिनॉमिना है जिसने बंगाल को पिछली शताब्दी और उससे पहले की शताब्दी से भी बरबात किया है एक जन शुर्ती है बंगाल में कि सिराजुद दौला के जमाने में इसी प्रकार की घटनाएं होती थी महिलाओं को उठा लिया जाता था और उनके साथ बचसलूकी की जाती थी और मैं यह भी याद दिलाना चाहता हूँ इस संदेश खाली सिर्फ संदेश खाली नहीं है आज से ठीक 78 साल पहले जो नोवा खाली में हुआ था वही आज संदेश खाली में उसकी शुरुवात है 16 आगस 1946 को जब बंगाल के ततकाली मुक्यमंत्री शाहिद हुसाइन सोरा वर्दी ने पूरे पुलिस प्रोटेक्शन में हिंदूों का नरसंगार कराया था जो सोरा वर्दी ने किया था उसी नक्षे कदम पे मम्ता बनर जी है तो नोवा खाली से लेके संदेश खाली तक ये बंगाल के दर्द की एक दर्दनाग दास्ता है जो सिर्फ इस बात पर पेरित है कि 46 में भी ये सोस्ते थे कॉंग्रेस के नेता कि चुप बैठे रहो बस हमारा अभी का राज बचा रहे आगे बंगाल को जो होना है वो हो जाने दो और बंगाल आधाच चला गया हमारे हाथ से आज वही मान सिकता है कि कटर पंथी आपरादिक तत्वों को संदक्षन दिये रहो फिलहाल की अपनी सत्ता बचाए रखो भविष्य में जो होना है वो होता रहे इसलिए यहां पर जो जो लोग कारवाई नहीं कर रहे हैं और जो मौन समर्थन दे रहे हैं उनके लिए मैं कहना चाहूंगा कि समर्षेश है नहीं पाप का भागी केवल व्याद व्याद समझते ना कसाई समर्षेश है नहीं पाप का भागी केवल व्याद जो तटस्त हैं समय लिखेगा उनका भी अपराद यह ध्यान रखना होगा कि जो लोग उससे पहले भी इस प्रकार की कई बाते आई हैं अनाप शनाप उल्टे सीधे बयान करनाटक के कॉंग्रेस के पूर्व कारिकारी अध्यक्ष रहे और वर्तमान के पी ड़ुडी मिनिस्टर सतीष जारकी हो ली हिंदू शब्द को गंदा कह चुके हैं खड़गे साब के बेटे क्या क्या बोल चुके हैं इविन में भी याद दिलाना चाहता हूं करनाटक में भी दलित कॉंग्रेस के नेता थे दलित थे अखंड शी निवास मूर्ती उनके आँ भी यही तगड़े वाले वोट बैंग ने हमला कर दिया था अपने नेता के लिए भी पीछे हट गए थे वो विचारा अपनी खुद लड़ाई लड़ते रहे बाद में पाटी भी छोड़ दिये मैं कहना चाहता हूं कि जो करनाटक में हो रहा है और जो बंगाल में हो रहा है उसे एक लाइन में समझे एरेडिकेशन और सनातन धर्म एक बयान नहीं है एक अभियान है एरेडिकेशन और सनातन धर्म यानि हिंदू धर्म का समूल नाश केवल एक बयान नहीं है बलकि एक अभियान है जिसे जिसकी जलक आपको तमिल नाडू से लेके करनाटक से लेके बंगाल तक समय समय पर दिखाई पड़ती रहती है और मै यह भी आद दिलाना चाहता हूँ बहुत से तकनीकी चीजों के बारे में बचाव लेने का प्रयास करते हैं हमारे कॉंग्रेस के में तो मैं बताना चाहता हूँ कि जब मद्रास प्रेसिदेंसी का हिंदू इंडाव्मेंट एक्ट आया था हिंदू मंदिरों को अधिग्रहन कर ने का नहरुजी के समय में तो कोड ने उसे खारिच कर दिया था और दो बार कोड ने खारिच किया मगर इसके बावजूत कानून बना कर उसे बनाया गया साथ एक तरफ विचार ये है और दूसी तरफ है वक्ट बोर्ड का कानून देखिए साथ कैसे तराजू पे तौला जाता है आप ये समझिए मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि करनाटक की सरकार या कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन की सरकार मंदिरों पे टैक्स और दूसरों के लिए हज सबसिडी पुना मैं कह रहा हूं वो अब समाप्त हो गई वो एक अलग विशय है इन्होंने अपने दौर में कोर्ट से अगर क्वैश कर दिया जाए तो कानून बना कर मंदिरों पर टैक्स लगाया मंदिरों की संपत्तिका अधिग्रण किया और उ बयान नहीं बलकि एक अभियान है इसलिए ये विशय अत्यन्त महत्तुपूर्ण है और मैं कहना चाहता हूं राजनीती दलगर राजनीती और चुनाओ इससे कहीं बड़ा ये विशय है क्योंकि इसने भारत को पिछली शताब्दी से लेके इस शताब्दी तक भारत के आज को भी नश्ट किया है हमारे राष्ट को खंडित किया है और राष्ट के अंदर आतंकवाद और अपराद से लहुलुहान किया है इसलिए मैं पूछना चाहता हूं कि अभी जो दर्शन करने गए थे और तरह तरह के दावे कर रहे थे इंडी गठवंदन के चिर्युव कर रखा है बलकि इसके विपरीद वो जिस प्रकार के टिपणी कर रहे हैं और सरकार जो कहर रही है इसे मैं गलती नहीं बलकि यह अपराद कह रहा हूं और इस अपराद का उनको जवाब आने वाले समय में निश्यत रूप से देना होगा मैं पुना जहां से प्रारंब किय था वहीं पर समाप्त करता हूं कि बंगाल की वह पामन भूमी जो बंगाली भद्र लोग के रूप में जानी जाती थी वो आज महिलाओं के उपर अत्याचार होने वाले इस लोग के रूप में जिन लोगों ने उसकी छवी को डिस्टॉर्ट करने का प्रयास किया है वो नि मैंने इस पस्ट किया था और क्लारिफाई कर देता हूं एडी जब शाजांस शेख को गरिफ्तार करने गई थी और जिन लोगों ने उनके उपर अटैक किया था जो सीरे तोर पे माना जाता है कि शाजांस शेख के लोगों ने किया था उस विशेख के उपर कोर्ट का डारेक्टिव उस विशेख पे है ये अलग विशेख है मतल़ कल के दिन आप ये कह दें कि गाड़ी का ड्राइविंग लाइसेंस मेरा न लिया जाए इसके लिए निर्देश है तो मैंने चोरी की या डकैती कर दी तो उसके उपर वो निर्देश लागोगा मैंने पुना इस पश्ट किया है महिलाओं के द्वारा लगाए गए आरोपों और उनकी F.I.R. के संदर्ब में कोर्ड का किसी प्रकार का कोई निर्देश नहीं पर आपके सवाल में एक और बात आती है देखिए कैसे कैसे रतन इन्होंने खटा कर रखे हैं कि आर्थिक भुष्टाचार भी उनी का है इडी का केस पुलिस वालों पे पत्राओं करने का केस भी उनी का है महिलाओं से बलातकार करने का केस भी उनी का है और आदिवासियों की जमीन हरपने का केस भी उनी का है मेरे विचार से इतने बहु आयामी अपराधिक तत्वों को संदक्षन देने का उधारण भारत की राजनीत में आपको बहुत कम मिलेगा आपने criminalization of politics देखा होगा बस सच टाइप अफ मल्टी डाइमेंशन criminalization of politics and its subsequent political patronage and protection is unforeseen unprecedented in Indian history देखे जिस प्रकार की घटनाएं हो रही है सरकार इस विशय के उपर सारा ध्यान रखे हुए परन्तु आज मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि जो सरकार है वो सरकार इस पर जबाब क्यों नहीं दे रही है पश्यम बंगाल सरकार को राजनेतिक उत्तर भी देना है नेतिक उत्तर भी देना है और समवेदानिक उत्तर भी देना है बताइए डीजीपी वहां जाते हैं और कहते हैं कुछ हुआ नहीं तो मैं प्रश्ण पूछना चाहता हूं भी पश्यमंगाल के डीजीपी वहां क्यों गए और डीजीपी लोट के आते हैं अगले दिन धाराइक सो चमाली से लगा दिया जाता है और मैं तो यह कहना मेरा शब्द नहीं है पश्यमंगाल कॉंग्रेस के अध्यक्ष और कॉंग्रेस के नेताप्रतिपक्ष जो टेक्निकली राहूल गांधी से बड़ी पोजीशन में हैं उन्होंने क्या कहा है देर इस दो डेमोक्रेसी न बेंगॉल अधीर रंजन चौधरी डेमोक्रेसी के हत् अधीर रंजन चौधरी जने क्या कहा है दुख की बात यह है कि आज कॉंग्रेस की सिटी हो गई है हमारे कारकरता तो छोड़िये उनके कारकरता मारे जा रहे हैं उसकी उन्हें परवा नहीं है अपने कारकरताओं के जनाजों के उपर पैर रखके भी सत्ता की सीड़ियां चड़ने में उन्हें संकोच नहीं है इस बात का नैतिक जवाब भी उनको अपनी पार्टी के कारकरताओं को देना होगा हमारे प्रती जो विद्वेश और इर्शा रखते हैं वो अलग है देखिए जो हमारी सरकार पे आरोप लगाते हैं ब्रश्टाचार के मामले में तो मैं ऐसी सभी दलों से पूछना चाहता हूं और आप सबसे कहना चाहता हूं यह सत्रवी लोग सभा है सोलवी पंद्रवी चौदवी तेरवी बारवी और ग्यारवी लोग सभा पिछले तीस सालों में एक लोग सभा बता दीजिए जब इन पार्टियों के किसी न किसी नेता ने भ्रश्टाचार के आरोप में जाच एजंसियों और कोट के चक्करना काटे हूं हम थे क्या थब कोट से प्रूव हो गए जारकंड मुक्तिमोर्चा रिश्वत कांड 1994 कोट में प्रूव हो गया कि जारकंड मुक्तिमोर्चा के तीन सांसदों ने रिश्वत लेकर कोंग्रेस की सरकार को 1994 में बचाया और लालू प्रसाद याज़ोजी 1997 में जेल चले गए ए तो भाजपा थी क्या मोधी जी अमिश्शा जी थे कहीं भाईसब 1994 में मोधी जी तो भाजपा के राष्टी सचिव बन चुके थे अमिश्शा जी का तो नाम नहीं सुना होगा मगर इसे आंदा मतलब दूसरे डंग से कहूं मैंने पारलेमेंट में भी बोला था अक्सर फिल्मों में आप डायलॉग सुनते ना बीस बरस पहले की बात है तो आज मैं आपको बताना चाहता हूं तीस बरस पहले की बात है दोहजार चौबिस में बैठे हैं और 1994 में यही दोनों पार्टियां थी जेमिम और कॉंग्रेस पचीस बरस पहले यही दोनों पार्टी थी राश्टी जनता दल और कॉंग्रेस यही बरस्टा चार था यही किरदार था तो जिसे पुराना गीर था ना उसको थोड़ा परिवर्तित करके बोल दें कि तीस दोनों पार्टिय कि आए दूसरे से क्या कह रही है तीस साल पहले मुझे तुम से प्यार था जिया बेकरार था यही भुष्टा चार था आज भी है और कल भी रहेगा मानेवर यहां पर विशय सिर्फ एक सरकारी आदेश नहीं है मैंने आपसे बोला उनका कारिकारी अध्यक्ष क्या शब्द बोला है उनके राश्ट्री अध्यक्ष के पुत्र क्या शब्द बोले हैं उनके मंत्री क्या शब्द बोले हैं उनका दक्षन भारत का सबसे बड़ा गड़बंदन सयोगी इरेडिकेशन आफ सनातन धर्म कहें हैं डेंगू वाइरेस एचाईवी कहें हैं तो उनसे देखे वैसे आम आद्मी पार्टी क्या कहती है और फिर क्या कर देती है इसके उपर कहना बहुत मुश्किल है इस एक पुराना उपनियास था हिंदी साहित का कही न जाए का कही है उनके बारे में क्या कहा जा सकता है मगर एक बात बहुत साफ है अगर वो कह रहे हैं घोषना बहुत कर रहे हैं तो उनकी सिती जानते क्या है हमें आगे ग्रिफ्तार कर लेगी सारे बच्चे एकजाम दे रहे नहीं तो अक्सर फ्लाइंग है flying squad तो जब यहां आएगा तो मैं पकड़ाई जाओंगा तो उसमें कोई भविश्वानी नहीं कर रहा है वो अपने अपराद की स्विकारोगती कर रहा है तो Congress Party अपने अपराद की स्विकारोगती कर रही परंदू एक बात में कहना चाहूंगा देखिए आपने कितना सुन्दर दर्श्य देखा यह वही आमादी पार्टी है ना जिसका सबसे प्रसिद्र डायलाग क्या होता था यह सब मिले हुएं जी यह सब रष्टाचार में मिले हुएं जी यह तो किसी खिलाफ मजबूत उमिदबार नहीं उतारते क्योंकि सब एक दूसरे के भष्टाचार को कवर करते हैं और आज देखिए कहा से कहा मिल गए जी उमिदबार उतारना तो चोड़ए एक दूसरे के साथ मिल गए जी और मैं यह भी बताना चाहता हूँ कि जब इन्होंने वो अपनी कसम असम तोड़ के पहली सरकार बना ली थी कॉंग्रेस के साथ जो उनने चास दिन चली थी मैं आप सारे दर्शकों से कहता हूं जाके इसको चेक करिए जब वो सरकार टूटी 2013 की बात कर रहा हूं इन्होंने कहा गलती हो गई अब कॉंग्रेस से कभी गड़बंदन नहीं करेंगे फिर कर लिया और मैं कहना चाहता हूं कॉंग्रेस के लिए कितनी सुन्दर बात है तो गुजरात में भी सीट दे रहे हैं मतलब समझे गुजरात में आम आदनी पार्टी ने कॉंग्रेस का वोट हाफ कर दिया पंजाब में उनका स्विच आफ कर दिया दिल्ली में साफ कर दिया और बेबसी देखिए उसके बाद इन्होंने इनको माफ कर दिया तो मैं सिर्व एक पंक तीन दोनों पार्टी ओं के लिए कहना चाहूंगा कि सुबह तक शाम की नजरों से उतर जाते हैं इस कदर समझोतों पर जीते हैं कि जमीर ही मर जाते हैं